2020 की बात करूं जो हाईएस्ट रैंक रही वो Sujay Guha. Sujay is from West Bengal, NIT Durgapur के कैंडिडेट, मतलब इंजीनियर हैं, अकाउंटेंसी से कोई वास्ता नहीं था, ऑल इंडिया रैंक 19। ठीक, अरुणेश सिंघल इंजीनियर, ठीक है, इनकी इन, इनका इंटरव्यू भी लिया है मैंने, देख सकते हैं आप, ठीक है, तो इनका भी अकाउंट से कोई वास्ता नहीं। दीपक हैं बीएससी ऑनर्स मैथ्स से, इनका भी कोई वास्ता नहीं अकाउंट से। इधर हमारे भाई, ठीक है, इनको भी अकाउंटेंसी से कोई मतलब, कम से कम हजार सिलेक्शंस देने की डबल एओ में एक क्लीन स्वीप देना बार कोशिश है कि 180, 190, 200 क्या पॉसिबल है लाना डबल एओ में?
कोशिश है मतलब नहीं है। इस है।
अगर पॉसिबल है तो लेके आएंगे। हेलो बच्चों, चाहे बीएससी हो, चाहे बीटेक हो, चाहे बीकॉम हो, चाहे बीए हो, बनना है और इसी बार डबल एओ बनना है, बन के ही मानेंगे। लेकिन क्यों डबल एओ बनना है? क्या ये जॉब इतनी बढ़िया है कि डबल एओ ही बनना है? समझेंगे अभी थोड़ी देर में, वो सारी चीजें भी देखेंगे। लेकिन ये जो पीछे आप कुछ बिल्डिंग्स देख रहे हैं, ये आपकी उत्तराखंड का ऑफिस है, एजी ऑफिस, ये छत्तीसगढ़ का ऑफिस है जहां मैं पोस्टेड था, ये यूपी का ऑफिस है, और इधर ये आपका हो गया बिहार का ऑफिस, और इधर है झारखंड का ऑफिस। तो ये हैं कुछ ऑफिसेस जहां पे मिलेगा मौका आपको काम करने का, राइट। चलते हैं थोड़ा आगे, समझते हैं कि आखिर डबल एओ ही क्यों। तो डबल एओ इसलिए लेना है आपको कि पहली बात यह है कि गेस्टेड पोस्ट है, अकेली गेस्टेड पोस्ट है सीजीएल के थ्रू, लेवल एट की जॉब है। और अगर मैं पावर की बात करूं तो one of the most powerful post in SSC CGL through SSC CGL, आप ये फील करेंगे जॉब के दौरान। तो भाई इससे भी कौन कौन सी पावरफुल पोस्ट हो सकती है? ऑब्वियसली सीबीआई है आपके पास, वहां पे आप डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पावरफुल फील कर सकते हैं। ऑब्वियसली डिपार्टमेंट में, डिपार्टमेंट के अंदर आपकी कहीं कोई पावर नहीं होनी है, ठीक है। जब आप पब्लिक से इंटरेक्ट करते हैं तभी आपको पावर का एहसास होता है, ठीक। खैर, तो एक तो हो गई बात कि बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पोस्ट है सीजीएल की, क्योंकि आप सारे डिपार्टमेंट्स का ऑडिट करते हैं, जांच पड़ताल करते हैं। तो जिन डिपार्टमेंट्स में जितनी ज़्यादा इर्रेगुलरिटीज़ हैं, करप्शन का स्कोप है, वो डिपार्टमेंट एकदम हाथ जोड़ के आपके आगे खड़ा रहता है, ठीक। ऑब्वियसली जहाँ पे करप्शन नहीं है वहाँ पे वो चीज़ मिसिंग रहेगी, ठीक। इसके बाद बात करूँ तो स्टेट में आप देखेंगे जनरली एक ही ऑफिस होता है, तो आपकी जो पोस्टिंग होगी एक बार अगर हो गई जहाँ, वहीं आप थ्रू आउट लाइफ रहने वाले हैं। मतलब SSC CGL की जो ढेर सारी पोस्ट हैं उनमें ट्रांसफर्स बैन है बहुत सारी में, या ट्रांसफ़र की संभावना बहुत कम रहती है, स्टेट चेंज होने का ऑप्शन नहीं रहता है। लेकिन स्टेट के अंदर आपके ट्रांसफर्स हुआ करते हैं। जैसे एक्साइज में हर तीन साल के बाद आपका ट्रांसफ़र होगा आपके जोन के विदिन।
इसी प्रकार से जो अलग अलग जॉब्स हैं, डिविजनल अकाउंटेंट हो गया, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर है, वहाँ पे ट्रांसफर्स की हमेशा पॉसिबिलिटी बनी रहती है, आपके ट्रांसफर्स होते हैं टाइम फ्रेम के बाद। लेकिन जो सीएजी का ऑफिस है वो स्टेट के सिर्फ एक ज़िले में मिलता है आपको, जनरली कैपिटल में मिलता है, राजधानी में। तो उसमें सिंगल ऑफिस होता है। एक बार आप पोस्टेड हो गए वहाँ तो वहीं से आप पूरी लाइफ वहीं पे रहेंगे। जैसे अगर आप चंडीगढ़ में पोस्टेड हो गए तो चंडीगढ़ ही आप पूरी ज़िंदगी नहीं रहेंगे, पूरी ज़िंदगी रहेंगे। ये नहीं है कि आपका स्टेट चेंज हो रहा है, कभी कहीं जा रहे हैं, कभी गुड़गांव जा रहे हैं, कभी पंचकुला जा रहे हैं, ये चांसेस नहीं है। सेम चीज़ मैं बात करूं, एक बार आप पटना पोस्टेड हो गए बिहार में तो वहीं आप रिटायरमेंट तक रहेंगे। ये नहीं कभी गया चले गए, कभी मधुबनी, कभी खगड़िया, ऐसा कुछ नहीं होगा, ठीक। तो ये देता है आपको बहुत ही स्टेबिलिटी, राइट, ऑब्वियसली आपकी फैमिली को। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं फिक्स्ड इन नेचर, ठीक। ये तो हो गए कुछ बड़ी अच्छी अच्छी बातें, मतलब सैलरी वाइज आप देखेंगे काफ़ी अच्छी सैलरी रहेगी, गेस्टेड पोस्ट है, राइट। तो खैर, लेकिन ज़रूरी नहीं कि हर जॉब में सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव पॉइंट्स हों, ढेर सारे नेगेटिव पॉइंट्स आपको लोगों ने, दुनिया जहान ने यूट्यूब पे गिना रखा है यूट्यूब पे। तो फिर सही जानकारी आपको कहाँ से मिलेगी? उसके लिए आप एक काम कर, आप चले जाइए फेसबुक पे, मेरी प्रोफाइल पे चले जाइए, इसमें आपको ढेर सारे मिल जाएंगे डबल ए ओज जो वर्किंग है, ठीक है। मेरी फ्रेंड लिस्ट में जो ये नाम कुछ देख रहे हैं, इनमें से कुछ बच्चे मिल जाएंगे, या इसके अलावा जो पिछले बैचेस के हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। उनसे आप बात करिए। ये तो मेरे ही प्रोफाइल में हो जाएंगे ढेर सारे, इनके फ्रेंड ऑफ फ्रेंड में आप देख सकते हैं ढेर सारे। तो कम से कम दो तीन चार लोगों से आप जो वर्किंग लोग हैं उनसे ज़रूर बात करिए, वहाँ से आपको क्लैरिटी आएगी ये जॉब जॉब वास्तव में कैसी है, राइट। ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा जो अननेसेसरी नेगेटिविटी है वहाँ से आपको एक क्लियर पाथ मिलेगा कि वास्तव में ये जॉब कैसी है, कितनी बढ़िया या कितनी ख़राब है, ठीक। तो वो काम आपको करना पड़ेगा। मैं नेगेटिव पॉइंट्स या पॉजिटिव पॉइंट्स की यहाँ पे बहुत ज़्यादा बात नहीं करने वाला, ठीक। अब बात आती है कि भाई डबल एओ का बैच जो हमारा है, अब ये हम हम है कोर्स इंट्रोडक्शन के पेज पे, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि डबल एओ आप अगर ज्वाइन करते हैं तो सिर्फ Fullscore को आपको क्यों चुनना है। Fullscore को आपको इसलिए चुनना है कि लगातार Fullscore डबल एओ जब से स्टार्ट हुआ, पहला बैच आप छोड़ दो 2016 का, उससे तो मैं सेलेक्ट हुआ, उसके बाद 17, 18, 19, 20 लगातार रिजल्ट देता आया है। 17 में स्टार्ट किया, जो हाईएस्ट रैंक थी 50 के अराउंड थी, 54 मेरे ख्याल से, मोहित तयाल, राइट। 2017 की बात की मैंने। 2018 में हमने ऑल इंडिया रैंक 6 दिया, 2019 में ऑल इंडिया रैंक 1 आपके सामने है, अरुणेश सिंघल।
ये रहे हमारे अरुणेश, ठीक, 2019 के थ्रू, 2019 के थ्रू Deepak Jangir, इनकी रैंक थी 90 के अराउंड, और ये पोस्टेड हैं दिल्ली में ये दोनों जने, ठीक है, इनकी ऑल इंडिया रैंक 1, इनकी अराउंड 90, ठीक। और इसके अलावा जो फोटो में आप देख रहे हैं ये अपकमिंग डबल ए है, अभी इनकी पोस्टिंग एक्साइज मतलब एक्साइज इंस्पेक्टर की ज्वाइनिंग आनी है और 2021 से डबल ए एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो डबल ए अपकमिंग है ये। और खैर ये जो बालक हैं ये असिस्टेंट कमांडेंट है, तो इनकी छोड़ देता, अभी यूपीएससी का इंटरव्यू वगैरह दे रहे हैं ये, ठीक। ये 2019 का मैंने बताया आपको। 2020 की बात करूं जो हाईएस्ट रैंक रही वो Sujay Guha. Sujay is from West Bengal, NIT Durgapur के कैंडिडेट, मतलब इंजीनियर हैं, अकाउंटेंसी से कोई वास्ता नहीं था, ऑल इंडिया रैंक 19, ठीक। अरुणेश सिंघल इंजीनियर, ठीक है, इनकी इन, इनका इंटरव्यू भी लिया है मैंने, देख सकते हैं आप, ठीक है, तो इनका भी अकाउंट से कोई वास्ता नहीं। दीपक हैं बीएससी ऑनर्स मैथ्स से, इनका भी कोई वास्ता नहीं अकाउंट से। इधर हमारे भाई, ठीक है, इनको भी अकाउंटेंसी से कोई मतलब नहीं है, जीएसटी इंस्पेक्टर अभी ज्वाइन करने वाले हैं, और ये भी हैं इंजीनियर, इन्होंने ड्रॉप किया था इंजीनियरिंग, उसके बाद की बीएससी, ठीक। तो मतलब आप ये देख सकते हैं कि जो बच्चे हैं जो सेलेक्ट हुए, जो पढ़े, वो सारे नॉन इंजीनियर्स हैं and they are highly satisfied. मतलब आप इनमें से किसी को भी ढूंढ के आप बात करते हैं, ठीक है, तो वो कहेंगे सिर्फ एक ही कोर्स है और वो है Fullscore, ठीक, फॉर डबल ए। एक तो आपको दिखेगा हाईएस्ट सिलेक्शन हम लगातार देते आए हैं डबल ए में, और दूसरी चीज़ है स्टूडेंट का जो सेटिस्फैक्शन है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट आपको मतलब हाईली सेटिस्फाइड मिलेगा, वो सिर्फ एक ही नाम आपको रिकमेंड करेगा, जिसने एक बार पढ़ लिया उसके बाद सिर्फ एक नाम होगा, Fullscore, ठीक। अब चलते हैं थोड़ा सा आगे, ये कुछ पीछे के सिलेक्शन अभी जो मैं बात कर रहा था, आ, लोकेश राजुस्त, इस बार देखिए लोकेश जो है इनकी फिफ्टी फोर्थ रैंक थी, राइट, फिफ्टी फोर्थ रैंक, अभी पोस्टेड है इलाहाबाद ऑफिस में, रहने वाले हैं राजस्थान के। इन्होंने अगला सीजीएल दिया, मुझसे पूछे कि कौन सी पोस्ट ऊपर डालूं, मैंने कहा भाई देखो डबल ए की वैकेंसी तो आ नहीं रही है राजस्थान में, तुम एक्साइज डाल दो। और इनकी रैंक बिना डबल ए की जो नेक्स्ट टाइम बनी है वो बनी है all India rank around thirty, thirty to forty के बीच में, पैंतीस सैंतीस ऐसे रैंक है इनकी विदाउट डबल ए, ठीक। लेकिन he is not going to his home state, अपने घर जाने को तैयार नहीं है, कह रहा नहीं सर मैं डबल ए में खुश हूँ। इनका इंटरव्यू भी आपने देखा था, काफ़ी वायरल हुआ था, एक तो चैनल पे मैंने लिया था, उसमें बात नहीं की है डबल ए की, दूसरे प्लेटफॉर्म पे इनकी बात की गई है डबल ए की, जहां पे इन्होंने खूब बड़ाइयाँ की। तो ये बात हो गई लोकेश की, not going to his home state in excise. Obviously मैं होता तो शायद मैं चला जाता, ठीक है, ये अपना इंडिविजुअल चॉइस है, मैं ये नहीं कह रहा कि डबल ए इतनी बढ़िया है कि आप होम स्टेट भी ना जाओ, मैं पक्का जाता, ठीक है। और मैंने इनको कहा भी एक्साइज आप लो, ठीक, राइट। तो चलते हैं थोड़ा और आगे।
अभी देखिए ये हमारे ढेर सारे बच्चे सेलेक्टेड, और विशाल हरमलकर, विशाल ने मुझसे पढ़ी थी अकाउंटेंसी, राइट, डबल ए के लिए यूपीएससी ईपीएफओ का पेपर दे के आए, सेलेक्ट हो गए। दिल्ली आए इंटरव्यू देने ईपीएफओ का, बहुत मिलने की जिद की इन्होंने, मैं बहुत बिजी था, टाइम निकाला, मिला, और जब रिजल्ट आया तो इनकी काफ़ी अच्छी रैंक है, मेरे ख्याल से अंडर फिफ्टी हैं ये यूपीएससी ईपीएफओ में। तो selected double AO, selected UPSC EPFO. अभी इससे पहले काम कर रहे थे ये टैक्स असिस्टेंट मुंबई में, ठीक। तो इस तरह का मतलब हमने वो दिया है, एक जो बच्चे हैं बहुत मतलब आपको मिलेगा कि बहुत खुश। निखिल अभी आ, कश्मीर में पोस्टेड हैं और कश्मीर में भी खुश हैं। दो बच्चे कश्मीर में पोस्टेड हैं मेरे अभी, and they are very happy. तो मैं थोड़ा सरप्राइज हूँ, उस पर स्टेट के टाइम आपसे बात करें, ठीक। खैर, कोर्स डिज़ाइन कैसा किया गया है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। अब आपको बात कर रहा हूँ मैं कोर्स के बारे में। तो इसमें आपको मिलेंगी recorded classes as well as live classes, ठीक। रिकॉर्डेड 35 से 40 घंटे का कंटेंट आपको मिलेगा। पहले ये थोड़ा ज़्यादा था, उसको कर्टेल किया है मैंने, अननेसेसरी चीज़ें और हटाई हैं, एकदम टारगेटेड। कहोगे सर क्या 35 घंटे में अकाउंट्स इकोनॉमिक्स सब कुछ है? ये एक तगड़ी कवरेज आपको दे देगा बिना नॉनसेंस किसी बात के, आपके अंडरस्टैंडिंग को एकदम डेवलप करने के लिए बहुत तगड़ी जगह है। इसके अलावा लेंगे ढेर सारी लाइव क्लासेस जो आपको मदद करेंगी सेलेक्ट होने में, ठीक। मतलब ये होंगी तगड़ी वाली स्कोर बूस्टर क्लासेस। ये क्लास के लिए ही मैंने ये फोटो लगाई है ऊपर, ठीक है, चीते की चाल बाज की नज़र। तो ये जो लाइव क्लासेस होंगी, अब मेरा जो अगले मतलब आपके एग्जाम तक जो एक मेन काम होना है, मेरे जो दिन का एक ठीक ठाक समय, रोज़ तीन चार घंटे किस चीज़ में जाने हैं, सिर्फ और सिर्फ अलग अलग एग्जाम्स के इको के पेपर को एनालाइज करने में, ठीक है। क्योंकि अकाउंटेंसी अकाउंटेंसी में तो फुल स्टॉप लगा देंगे, मतलब आपके 40 क्वेश्चन आप अड़तीस करके आओ, 40 करके आओ। अगर आप नहीं करके आ रहे हो तो इवन कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट बच्चा भी एक दो आपसे ज़्यादा कर लेगा, वो भी नहीं कर पाएगा, इसकी गारंटी रहेगी, लिख के दे दूंगा। जो एमकॉम वाला बच्चा है, अगर आपने 40 में से 35 किया है तो वो भी 36 37 से ज़्यादा, बहुत ब्रिलियंट बच्चा होगा तब भी नहीं जाएगा, और ठीक ठाक बच्चा वो तो 30 पे ही रुक जाएगा। हर साल की बात बता रहा हूँ, जितने बच्चे भी हाईएस्ट मार्क्स ला रहे होते हैं अकाउंट्स इकोनॉमिक्स के पेपर में, वो हर बार नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड के बच्चे होते हैं। ऑब्वियसली हमारे पास कॉमर्स बैकग्राउंड के भी बच्चे होते हैं, बट वो इनसे पीछे रह जाते हैं। ये जो हमारे इंजीनियर्स हैं, जो हमारे बीएससी वाले बच्चे हैं, ये इनको थोड़ा डर होता है कि यार मुझे अकाउंटेंसी नहीं आती, तो जितनी बातें मैं बोलता हूँ ये उसको एकदम ध्यान से, इन्हीं के लिए गीता है वो, गीता कुरान बाइबल जो समझ लो आप, तो उसी को पढ़ते रहते हैं और सबसे अच्छा स्कोर करके चले आते हैं। अकाउंट्स का बच्चा कहता है यार ये तो ऑब्वियस है, तो वो थोड़ा सा इनसे पीछे ही रह जाता है। ये हर साल की हमने ट्रेंड देखी है, ठीक, राइट। अब बच्चों बात करता हूँ आपसे, ये जो चीते की चाल और बांस की नज़र वाली बात, इस बार कोशिश है कि 180, 190, 200 क्या पॉसिबल है लाना डबल ए में? अगर पॉसिबल है तो लेके आएंगे, मतलब ऐसा नंबर लेके आएंगे कि कोई कहीं से कोई रत्ती भर भी कमी ना रहे। उसके लिए क्या करना होगा? उसके लिए पहले डबल ए के पेपर्स को एनालाइज करो, ठीक। उसके बाद पकड़ो तो जहां जहां इकोनॉमिक्स के अच्छे क्वेश्चंस मिल सकते हैं, जैसे यूपीएससी सीडीएस का पेपर, सीएपीएफ का पेपर, यूपीएससी सीएससी नहीं छूऊंगा, क्यों? क्योंकि उसके लिए फिर इसमें और सत्तर अस्सी घंटे का कंटेंट इकोनॉमिक्स में ऐड करना पड़ेगा और उतनी आपको जरूरत है ना ही आपके पास टाइम है, ठीक। लेकिन अब मैंने पढ़ा मान लीजिए बीस घंटा, तो आपको लेक्चर कितने घंटे का दूंगा? आधे घंटे का। सिर्फ और सिर्फ जरूरी चीज़ें, लेकिन जरूरी चीज़ें ऐसे नहीं कि वो आपके दिमाग से निकल जाएं, कि ऐसे टक टक टक, जैसे आपने देखा होगा ढेर सारे यूट्यूब चैनल पे क्या चलता है जी, चार ऑप्शन है, एक क्वेश्चन है, ऑप्शन एक्सप्लेन कर रहे हैं, क्या वो क्वेश्चन याद रहेंगे, रिटेन होंगे, कोई लॉजिकल बिल्डअप है पीछे, कोई स्टोरी है? नहीं है तो नहीं होंगे, ठीक। तो आपको मिलेगी एक अच्छी स्टोरी जिसके थ्रू आप सारी चीज़ों को रिलेट कर पाएंगे और वो स्टोरी एकदम टारगेटेड होगी, नो नॉनसेंस अप्रोच। कैसी होगी वो स्टोरी, उसको जानने के लिए आप अभी मैंने यूट्यूब पे एक वीडियो डाला है कल परसों, बैलेंस ऑफ पेमेंट, वो देखिए। इसमें शुरू के पाँच सात मिनट मैंने एक स्टोरी पे बात की है। स्टोरी क्या है, मतलब अपने इकोनॉमी के ही रिलेटेड बात की है, और उससे आपको इतनी तगड़ी बिल्डअप होगा आपका एक, आप समझ पाएंगे कि एलपीजी क्यों आया, बैलेंस ऑफ पेमेंट कैसे एलपीजी को लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन को इन्फ्लुएंस कर रहा था, आईएमएफ का क्या रोल है। वहीं से इतनी अच्छी आपको क्लैरिटी मिल जाती है, ठीक है, कि उसके बाद जब आप वीडियो देखते हैं, जब डेफिनेशन पार्ट पे जाते हैं, तो आपको याद करने के लिए कुछ खास बचता नहीं है, सब कुछ आपको एक लॉजिकल बिल्डअप हो चुका है, बस अब आपको रिवाइज करना है, ठीक। तो वो कोशिश होगी, राइट। तो ये है भैया चीते की चाल और बांस की नज़र। सारे पेपर्स को लेके आओ, निकालो सब में से एक एक टॉपिक के क्वेश्चन निकालो, नेशनल इनकम के क्वेश्चन, बैलेंस ऑफ पेमेंट के क्वेश्चन, सीडीएस, सीएपीएफ, सब में से निकालो, ठीक। अब बैठो कि भैया कहाँ हाई प्रोबेबिलिटी गिर रही है, मतलब सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ कहाँ से पूछे जा रहे हैं, उस टॉपिक पे बनाओ एक तगड़ा वीडियो, हो गया काम, समझ रहे हो। और उस पर दे दो कुछ क्विजेस, तो क्विजेस रहेंगी, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, आप लोग डेफिनेटली बहुत बढ़िया करेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों, क्लासेस चलेंगी कहाँ पे, ये लाइव क्लासेस कब होंगी? जब आपका एग्जाम आने वाला होगा उसके एक महीने पहले से मैं इसको शुरू करता हूँ, और मैंने देखा है यही बहुत बढ़िया समय होता है, आप लोग एकदम फोकस्ड होते हो, ठीक है, रोज एक घंटा बैठते हो मेरे साथ, दस मिनट रिवाइज करते हो, क्विज लगाते हो, पाँच सात मिनट में काम खत्म, बस, ठीक। तो ये तब चलेगी जब आपका एग्जाम एक महीना रह जाएगा मेंस का, तब, ठीक।
इसके अलावा जो क्लासेस होंगी दोस्तों उसको आप मोबाइल ऐप पे एज वेल एज लैपटॉप पे भी चला सकते हैं, डेस्कटॉप पे भी चला सकते हैं, कोई ये नहीं है कि सिर्फ मोबाइल पे ही चलेगी। आगे चलते हैं, पीडीएफ मिलेंगी आपको सारी क्लासेस की, एक साथ भी पीडीएफ मिल जाएगी आपको जो मटेरियल है। इसके अलावा पीपीटी फॉर्म में, पावर पॉइंट की फॉर्म में उस वो भी पीडीएफ आपको मिल जाएगी। तो आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं। लेकिन मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ जब भी आप पीडीएफ प्रिंट कराओ, एक साइड प्रिंट कराओ, एक साइड सादा छोड़ दो। सादे साइड आप जो भी इंपॉर्टेंट लगे क्लास से उसको नोट करते जाओ। पीडीएफ में जो लिख रखा है आपने, हाईलाइटर साथ में रखो, पेन रखो, हाईलाइट करते जाओ इंपॉर्टेंट लगे, और साथ में लिखते भी जाओ जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगे, जिसको मैं क्लास में आपको बोलता रहूँगा, पिन पॉइंट करूँगा, देखो ये चीज़ पूछी जाती है लेकिन आप लोग गलत कर देते हो। उन चीज़ों को आपको क्या करना है, आपको एकदम <clears throat> तगड़ा लिख लेना है, ठीक है। अब चलते हैं दोस्तों आगे। इसमें आपको मिलेगा टेस्ट सीरीज या क्विजेस, अभी तक हमने नहीं डाला है, ये हमारे पास रेडी है। मैं सोच रहा हूँ क्विजेस की फॉर्म में डालने को। एक तो टेस्ट सीरीज डाल सकते हैं पूरी हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस की, लेकिन मुझे लगता है उससे बढ़िया हम छोटी छोटी क्विजेस बीस बीस क्वेश्चंस की क्विजेस डाल दें हर टॉपिक के बाद, ढेर सारी क्विजेस। आप बहुत अच्छी प्रैक्टिस कर लोगे, रिवाइज कर लोगे, जहाँ पे भी वीक होगे तो हम नंबर बढ़ाने के ज़्यादा करीब होंगे। तो इस पर मुझे आपका ओपिनियन चाहिए होगा कि आपको टेस्ट सीरीज चाहिए फुल लेंथ या क्विजेस चाहिए, क्योंकि अकाउंटेंसी के पेपर में कभी भी ये नहीं आता कि भैया ये कैसे मतलब टाइम कम पड़ गया, ये नहीं होता, आता है या नहीं आता ये होता है, टाइम कम नहीं पड़ेगा। तो उसकी प्रैक्टिस नहीं करनी है, आपको कॉन्सेप्ट्स की प्रैक्टिस करनी है। और दोस्तों जो हमारा टारगेट है इस बार, अभी पिछली साल मैंने बहुत मेहनत की, जो 2021 के बच्चे हैं उनके साथ बहुत मेहनत की है लास्ट के एक डेढ़ महीना, और इस बार हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं टॉप टेन में तीन बच्चे। लेकिन जो आपका बैच है, एक लंबा टाइम मिला है हमें, हम क्यों ना एक्सपेक्ट करें सात बच्चे टॉप टेन में एटलीस्ट अपने सेवन तो हों, ठीक। कोशिश है कम से कम हज़ार सिलेक्शंस देने की, डबल ए ओ में एक क्लीन स्वीप देना है, और बहुत ज़्यादा मेहनत आपके साथ करने को तैयार हूँ। आप मेहनत करोगे डेफिनेटली सिलेक्शन हम लेके आएंगे, ठीक, राइट। अब तो वीडियोस वीडियोस आप एक काम कर सकते हैं, आपको थोड़ा सा, जिन बच्चों को थोड़ा डाउट है कि पता नहीं यार इकोनॉमिक्स झेली जाएगी कि नहीं, अकाउंटेंसी आएगी कि नहीं, वो जाएं, ठीक है। ये अपना यूट्यूब का चैनल है, ठीक है, आप जाइए प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में, यहाँ पे आपको क्या करना है, ये देखिए Assistant Audit Officer रिसोर्सेज की प्लेलिस्ट है, you full playlist पे आप गए, अर्नेस्ट सिंघल ए I R A I R one का पहला खैर इंटरव्यू है, जॉब प्रोफाइल है, इसके नीचे आइए आप, how to score maximum, इसको भी छोड़ देख सकते हैं आप चाहें तो, मोस्ट इंपॉर्टेंट Economics Chapter आप देख सकते हैं। इधर Accountancy डेमो क्लास, ठीक, एक साल पहले रिकॉर्ड किया है, अभी पिछले साल का पेपर उठा के देखो, इससे आपको क्वेश्चन वहाँ भी मिलेगा। मतलब ये ऐसा टॉपिक है कि हर साल अगर एसएससी पेपर बनाएगी तो यहाँ से क्वेश्चन पूछेगी ही पूछेगी। जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग टर्म्स के बिना पेपर बन नहीं सकता, ठीक है, बात समझ गए आप। इसके अलावा बैलेंस ऑफ पेमेंट की क्लास ली, हर साल एक एक क्वेश्चन एसएससी ने पूछा, और आप देखेंगे इस वीडियो के बाद आप टीडीएस, सीएपीएफ किसी का भी क्वेश्चन होगा, मेजॉरिटी क्वेश्चन कर देंगे, वहीं फंसेंगे जहां पे वो डेटा मांगते हैं, ठीक, करंट इकोनॉमिक सर्वे का डेटा मांग लिया, वो क्वेश्चंस नहीं होंगे आपसे, अदरवाइज आप सारे क्वेश्चंस किसी भी एग्जाम के कर देंगे इस 40 मिनट की वीडियो के बाद। एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। इसके बाद मैंने डोमेस्टिक टेरिटरी आपको समझाया, वीडियो देखिए, लैंग्वेज समझिए, टीचर से कितनी आपकी बन मतलब अंडरस्टैंडिंग बन पाएगी वो देखिए, ठीक है, और जीडीपी, राइट, 8 जीडीपी पे भी वहाँ पे है, ठीक है। इसके अलावा ढेर सारे मैंने पेपर्स ये तब डिस्कस किए थे जब बच्चों का जो 2021 वालों का एग्ज़ाम उसी के दौरान, तो इसको अभी आप मत देखें, अदरवाइज आप थोड़ा कंफ्यूज होंगे, जब थ्योरी वगैरह रेडी हो जाएगी तब आप देखेंगे तो ज़्यादा समझ आएगा, ठीक। खैर आपके लिए डेफिनेटली हम इसको दोबारा और बेटर फॉर्म में लेके आएंगे, ठीक। तो ये हो गई बात, है ना। अब चलते हैं थोड़ा और आगे, कैसे लेना है एडमिशन, किस तरह आपको मिलेगा कंटेंट, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए, आप जाएंगे ऐप पे, Fullscore AAO, ऐप का नाम क्या है भाई, Fullscore AAO, Fullscore नाम ही है Fullscore AAO, ठीक। गए आप ऐप पे, ठीक है दोस्तों, आपको ऐप कुछ जाएंगे ऐसा दिखेगा, ठीक है। Just a second, just a right, आप कोर्स पे क्लिक करेंगे तो आपको ये पूरा कोर्स खुलता हुआ दिखेगा, इसमें ढेर सारी वीडियोस दिखेंगे, ठीक है। 1 ईयर वैलिडिटी, 100 प्लस लर्निंग मटेरियल लिखा दिखेगा। इस 100 प्लस लर्निंग मटेरियल पे यहाँ आप क्लिक करेंगे तो आपको आ जाएंगी सारी कंटेंट, ठीक है, सारा कंटेंट। जैसे ऊपर मैंने पेपर्स डाल रखे हैं तो ये पेपर्स आपको ऊपर दिखेंगे। इसके नीचे फिर आपको एक वीडियो दिख जाएगी, ठीक है, जिसमें मैंने बताया कि आपको कैसे पूरा कोर्स पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा फिर आपकी क्लासेस आ जाएंगी, class PDF, class PDF, class PDF, class PDF, सब पे नंबर पड़ा हुआ है 1 2 3 4, इस प्रकार से सारा नंबरिंग की हुई है, ठीक है। फिर आप नीचे जाएंगे, फिर इकोनॉमिक्स स्टार्ट होने से पहले इकोनॉमिक्स फिर 1 से स्टार्ट हो जाएगी, 1 2 3 4, इस प्रकार से सारा कोर्स आपको अरेंज मिलेगा, ठीक है। बाई लिंक पे आप क्लिक करेंगे, आप चाहें तो हर क्लास में आ, कुछ देर तक शुरू में देख सकते हैं, ठीक है, एक आधी क्लासेस पूरी खुली हैं उनको देख सकते हैं। बाई now पे आपने क्लिक किया, आपको ले जाएगा ये इस पेज पे। यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी डालेंगे और प्रोसीड पे आप क्लिक कर देंगे, ठीक, और उसके बाद आप कोर्स में एनरोल हो पाएंगे, ठीक है। तो ये है पूरा। और इंक्वायरी नंबर आपको ऊपर दे रखा है, WhatsApp नंबर, आप उस पर जो भी आपकी क्वेरी है आप लिख दीजिए, ठीक है, डेफिनेटली आपको रिप्लाई मिल जाएगा। और इस बार aao बन के मानना है, ठीक। कोई कंफ्यूजन, कोई दुविधा, कुछ भी हो, सेलेक्टेड डबल ए से बात करनी है, इधर उधर अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, भाइयों से बात नहीं करनी है। जो ऑलरेडी वर्किंग है उनसे बात करनी है और कम से कम तीन लोगों से बात करनी। क्यों? तीन लोगों से बात करते हो तो पूरी क्लैरिटी आती है, ठीक। एक आदमी बहुत खुश हो सकता है या बहुत दुखी हो सकता है किसी जॉब को लेके, लेकिन तीन आदमी से आप बात कर लोगे तो आपको एक थोड़ी सी कंफ्यूजन हो सकती है, लेकिन एक क्लैरिटी भी मिल जाएगी, ठीक। इसी के शुभकामनाओं के साथ कि डेफिनेटली इस बार आप डबल ए बनने जा रहे हैं, मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूं। Thank you everyone, have a nice nice day, bye.